चाइना की हुवे प्राविस में माजूर्द डैम इंसान का बनाया हुआ दुनिया का सबसे बड़ा डैम है 2300 मिटर चोड़ा और 60 स्टोरी बिल्डिंग जितना उचा 3 गॉर्जस डैम चाइना की सबसे लंबी रिवर के पानी को रोके बैठा है 6000 किलोमेटर से भी जादा लंबी यंग सी रिवर एशिया की भी सबसे लंबी रिवर है ये चाइना के वेस्ट में पहाडोश शुरू होती है और फिर आदे से भी जादा चाइना को क्रॉस करते हुई शंगाई के करीब एस्ट चाइना सी में जाकर गिरती है 1911 में बारिशों की वज़े से यंग सी रिवर में पानी का लेवल इतना बढ़ गया कि आसपास के इलाकों में फ्लड आ गया था इस खौफनाक फ्लड ने दो लाख लोगों की जान ली और कई लाख लोगों को बेघर कर दिया था इस वाकिये के 20 सालों के बाद 1931 में एक बार फिर से यंग सी रिवर बारिशों की वज़े से फ्लड कर गए और इस बार जो तबाही हुई उसने पूरे चाइना को हिला कर रख दिया ये तबाही इतनी जादा थी कि चाइनिस गवर्मेंट को अपने नुकसान का अंदाजा लगाना भी मुश्किल लग रहा था एक एस्टिमेट के हिसाब से इस नैचरल डिजास्टर में 30 लाख इंसानी जाने जाया हुई थी इतने जादा नुकसान के बाद भी आने वाले सालों में येंगसी रिवर पे फ्लट्स का सिलसिला थम न सका इस मसले से जान चुडाने का सिर्फ एक ही उप्शन था येंगसी रिवर का पानी रोक कर एक डैम बनाये जाए लेकिन इतनी बड़ी रिवर को रोकने के लिए चाइना को कुछ बड़ा करके दिखाना था त्री गॉर्जेस्ट डैम की कंस्रक्शन 1994 में स्टार्ट हुई जिस पे एक वक्त में 40,000 लोग काम करती थी पूरे सत्रा सालों की मेहनत के बाद 2011 में ये पूरी तरह से फंक्शनल हुआ ये दुनिया के सबसे बड़े डैम के साथ साथ दुनिया का सबसे बड़ा कॉंक्रिट स्ट्रक्चर भी है इस मेगा स्ट्रक्चर में दो करोड असी लाख क्यूबिक मिटर कॉंक्रीट इस्तमाल हुआ था एक्सपर्स का कहना है कि इतना ज़्यादा कॉंक्रीट अगर स्विजर लेंड जैसे मुल्क में डाला जाए तो पूरा का पूरा स्विजर लेंड दो फिट कॉंक्रीट के अंदर दस जाएगा कॉंक्रीट के अलावा ये अपने रिजर्व में इतना ज़्यादा पानी स्टोर करता है ये इसकी वज़े से अर्थ की रोटेशन भी स्लो होती है नासा के साइंटिस्ट का मानना है कि थ्री गॉर्जस डेम अर्थ की रोटेशन को 0.06 माइक्रो सेकंड तक स्लो कर देता है यानि हमारे अर्थ पे सिर्फ इस डेम की वज़े से एक पूरा दिन 0.06 माइक्रो सेकंड बड़ा हो जाता है बेशक ये कोई इतना बड़ा फिगर नहीं है जिसको हम नोटिस कर सकी लेकिन इंसान की बनाई हुई ये अकेली चीज है जो अर्थ की रोटेशन तक को स्लो कर देती है अब जाहिर है इतना बड़ा स्ट्रक्चर बनाने के लिए खर्चा भी ठीक ठाक हुआ होगा चाइनीज गवर्मेंट ने थ्री गॉर्जस डैम को बनाने में टोटल 32 बिलियन यूएस डॉलर्स का खर्चा किया था हैरत अंगेश तोर पेश 100 कंट्रीज ऐसी है जिनका टोटल जीडिपी थ्री गॉर्जस डैम की कोस्ट से भी कम है सबसे बड़ा डैम होने के साथ ये दुनिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट भी है इसमें टोटल 32 पावर फुल टर्बाइन जनरेटर लगे है जो की कुल मिला के 22,500 मेगावाट इलेक्रिसिटी बनाते है डैम के बॉटम पे पानी की प्रेशर को डाउन स्ट्रीम रिवर में छोडने के लिए इन हैवी ड्यूटी टर्बाइन से गुजरा जाता है पानी का प्रेशर टर्बाइन को रोटेट करता है और साथ लगा जनरेटर 700 मेगावाट इलेक्रिसिटी प्रोड्यूस करता है जहां डैम बनाने से डाउन स्ट्रीम फ्लर्ट्स को कंट्रोल किया जा सकता है वहीं इससे पैदा होने वाली बिजली चाइना में 6 करोड लोगों की खपत को पूरा करती है अगर इसका कंपरिजन दूसरे पावर प्लांट से किया जाए तो दुनिया का दूसरा बड़ा पावर प्लांट साउथ अमेरिका में मौजूद की टाइपो डैम में इंस्टॉल्ड है जिसकी आउटपुट कैपसिटी थ्री गॉर्जस डैम के आसपास भी नजर नहीं आती अपनी बढ़ती हुई एकोनॉमिक डिमांड को पूरा करने के लिए चाइना का ये कोई पहला पावर प्लांट नहीं है अगर दुनिया के टॉप बेस पावर प्लांट की बात की जाए तो इसमें से नौ सिर्फ चाइना के पास है थ्री गॉर्जस डैम को बनाना चाइना ज जब फाइनली इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई तो चाइनीज गवर्मेंट को बहुत क्लिटिसिजम फेस करना पड़ा क्योंकि डैम की वज़े से 10 लाख लोगों के घर खाली कराने पड़े येंग सी रिवर के किनारे जितनी भी पॉपुलेशन थी उनको वहां से हट जाना बहुत जरूरी था आज भी 1500 से जादा छोटे बड़े टाउंस इसी डैम के पानी के नीचे माजूद है अगर सेटेलाइट इमेज में देखा जाए तो येंग सी रिवर 1994 से पहले कुछ इस तरह दिखती थी पहाड़ों के बीच से गुजरता हुआ रिवर का लेवल डैम बनने के बाद काफी जादा राइस होने वाला था ठीक इस जगा पर दोनों पहाड़ों के बीच में 2300 मिटर्स लंबी और 181 मिटर उंची कॉंक्रिट की वाल को खड़ा करके येंग सी रिवर के पानी को रोका गया सेटेलाइट इमेज में भी आप देख सकते है कि डैम बनने से पहले रिवर की चौड़ाई सिर्फ 700 मिटर थी लेकिन डैम बनने के बाद 3600 मिटर तक फैल गया पर सवाल ये है कि इतने ज़ादा पानी के रास्ते को ब्लॉक करके उसके आगे डैम की वाल को कैसे बनाया गया सिर्फ डैम ही नहीं बलकि पानी में किसी भी किस्म के स्ट्रक्चर को बनाने के लिए पानी को रोकना बहुत जरूरी होता है और चाइनिस इंजिनियर्स ने भी ऐसा ही किया येंग सी रिवर के आधे हिस्से में पत्थर डाल कर उसका लेवल रिवर के लेवल से भी उचा कर अब बारी थी तीसरा पॉर्शन खड़ा करने की जिसके लिए इंजिनियर्स को रिवर का पूरा रास्ता रोकना पड़ा बचे हुवे हिस्से में भी पत्थरों से एक कौफर डैम बनाया गया इस दोरान रिवर की पानी को डैम के पहले वाले दो पॉर्शन के टनल से इन स्पील बे से होता हुआ डाउन स्ट्रीम रिवर में जा गी फ्लाड कंट्रोल और इलेक्रिसिटी जनरेशन के अलावा इस डैम को बनानी का मकसद यैंग सी रिवर पे शिपिंग लाइन को बढ़ाना पिता जहां थ्री गॉर्जस डैम में दुनिया के सबसे बड़े शि डाउन स्ट्रीम से 100 मिटर ऊचा है थ्री गॉर्जस डैम के जहां इतने जादा फाइदी है वहीं इसने चाइना के सर पर खत्रे की तलवार भी लटका रखी है इंटरनेशनल कम्यूनिटी का मानना है कि डैम चाहे कितना भी ढोस क्यों ना हो नेचर की ताकत के सामने कभी न पारिशों की वज़र से ये पानी का लेवल 164 मिटर तक भी रिकॉर्ड किया जा चुका है इस खत्रे के अलावा एक और खत्रा भी है एक्सपर्स का मानना है कि डैम में पानी भरने की स्पीड 50,000 क्यूबिक मिटर पर सेकंड है लेकिन इसमें से पानी निकलने की स्पीड सि जिसका मतलब है कि हर गुजरते वक्त डैम का लेवल बढ़ता ही जा रहा है और ये चीज डैम को नुकसान पहुंचाने का रिस्क बढ़ा रही है बड़े बड़े डैम का फेल होना कोई नई बात नहीं है आज तक हिस्टरी में टोटल 114 डैम के फेलियर्स हमारी सामने आ च पानी का लेवल बरदाश्ट ना कर सका और तूट पड़ा लाखों क्यूबिक मीटर पानी सिर्फ चंद मनटों में आस पास की बस्तियों को ले डुबा इस हाथसे में जहां 240,000 इंसान मारे गए थे वहीं एक करोड से जादा लोग बेघर पी हुए थे त्री गॉर्जस डै जो इन डैम से कहीं जादा बड़ा है अगर इसमें कोई ऐसा हाथसा हुआ तो ये इनसानी तारीक का सबसे बड़ा हाथसा कहलाए जा सकता है दोस्तों आपको इस वीडियो कैसे लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा शेर करेगा ज़्याद से ज़्यादा लोगों तक और ऐसी और भी रोचक जानकारियों के लिए सब्सक्राइब करे हमारी यूट्यूब चैनल को और फेस्मूप पर फॉलो करे हमारे पेच को धन्रिबार